हेलो बच्चों, welcome to your YouTube channel NanheYaatrri। और आज हम एक Craft एक्टिविटी करने वाले हैं। जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि Craft के लिए आपको क्या-क्या चाहिए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। आपको चाहिए ट्राई कलर चार्ट्स, जो कि आपने देखा होगा अभी यूट्यूब पर, ठीक है। तो चार्ट्स को क्या करेंगे, हम कट कर लेंगे Old bangles को रखकर, ठीक है, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा होगा। अब हम क्या करेंगे, Old bangles पे Fevicol पेस्ट करके और उन्हें चार्ट के ऊपर ऐसे पेस्ट कर देंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। थोड़ा उसे चिपकने में टाइम लगेगा तो हम उसे सूखने देंगे। फिर हम और बाकी बचे bangles पर Fevicol लगा लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और फिर ऐसे हम चार्ट पेपर पे उसे पेस्ट कर लेंगे। एक के बाद एक हम सारी bangles को ऐसे पेस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा हम मार्जिन रखेंगे, थोड़ी सी दूरी रखेंगे ताकि हम उसे वहाँ से कट कर सकें। बिल्कुल जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है, हम वैसे ही पेस्ट कर लेंगे। सारी हमने सफ़ेद bangles को ऐसे पेस्ट कर लिया है थोड़ी दूरी पर। अब हम ग्रीन bangles को पेस्ट करेंगे। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, उसके लिए हमें Fevicol चाहिए। अब हम Fevicol लगा लेंगे ऐसे बैंगल के ऊपर और अब हम उसे पेस्ट करेंगे। अब हम ग्रीन पेपर पे ग्रीन bangles को पेस्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है। Bangles को चिपकने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है, तो आप कोई एक हैवी ऑब्जेक्ट बैंगल के ऊपर रख सकते हैं ताकि वो जल्दी पेस्ट हो जाए और अच्छे से चिपक जाए। हम एक एक करके सारी ग्रीन bangles पर Fevicol लगाएंगे और उसे पेस्ट कर देंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं।
जैसे कि अब यहाँ देख रहे हैं आप, एक एक करके हमने सारी ग्रीन bangles को ऐसे पेस्ट कर लिया है और orange कलर की जो bangles हैं हमने उन्हें भी orange कलर के पेपर पर ऐसे पेस्ट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम कट करेंगे, ठीक है। हाँ, जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है आप बिल्कुल सर्कुलर काट लेंगे बैंगल के साथ साथ से। बैंगल के आसपास से हम सीजर से कट कर लेंगे और ये हमारे सर्कल्स रेडी हैं। एक एक करके हम तीनों orange कलर के जो सर्कल्स हैं उन्हें ऐसे कट कर लेंगे। ऑलमोस्ट डन। या देख रहे हैं आप कितने सुंदर लग रहे हैं orange कलर के सर्कल्स। अब हम ऐसे ही ग्रीन कलर के सर्कल्स को भी कट कर लेंगे और फिर वाइट कलर के सर्कल्स को बिल्कुल bangles के बिल्कुल साथ साथ से हम कट करेंगे तो वो बिल्कुल एकदम सर्कल अच्छे से निकल कर आएगा। जब हम उसे कट करेंगे तो वो सर्कल बहुत अच्छे से कट हो जाएगा और वो बहुत सुंदर तरीके से दिखेगा। जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में, एक एक करके हमने सारे सर्कल्स बैंगल के आसपास से कट कर लिए। और bangles क्योंकि बहुत हार्ड हैं तो उसके आसपास से आपको कटिंग करने में भी आसानी रहती है। और बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल आप देख रहे हैं राउंड राउंड जो है सर्कल्स बने हैं यहाँ। अब हम क्या करेंगे, जो वाइट वाले आपको सर्कल्स दिए हुए हैं तीनों, उनमें से जो सबसे बीच वाला सर्कल है, बैंगल है, उसमें हम बनाएंगे अशोक चक्र। एक Blue Colour लीजिए आप, Blue Colour के पेन से आप अपने एक स्केल की मदद से यहाँ पर अशोक चक्र बनाइए, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है चैनल पे। क्योंकि ये एक्टिविटी बच्चों के लिए है तो आपको परफेक्शनिस्ट बनने की ज़रूरत नहीं है, जैसा भी हो बस आपको Craft करते वक्त मज़ा आना चाहिए। बिल्कुल ऐसे आप इसे लगा देंगे। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अब हम क्या करेंगे, अब हम आइसक्रीम की जो स्टिक्स होती हैं उनके इस्तेमाल करके हम इसे पेस्ट करेंगे।
अब bangles को आप उल्टा कर लीजिए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सारी bangles को उल्टा करने के बाद हम क्या लेंगे, हम Fevicol लेंगे और आइसक्रीम की स्टिक्स पर लगाकर उनको ऐसे तिरछा लगा देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। बिल्कुल वैसे ही आप आइसक्रीम स्टिक को Fevicol लगाकर ऐसे लगा देंगे। अब अच्छे से पेस्ट कर दीजिए। अब दूसरी स्टिक लीजिए, यहाँ पर स्टिक पे अच्छे से Fevicol लगाकर अब हम उसे पेस्ट कर देंगे। Fevicol थोड़ी सी अच्छे से लीजिएगा ताकि वो अच्छे से पेस्ट हो सके। बिल्कुल जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपको इसी तरीके से अपनी आइसक्रीम स्टिक्स को पेस्ट करना है। ऐसे ही हम बाकी स्टिक्स पर भी Fevicol लगाएंगे और उसे पेस्ट कर लेंगे। एक आइसक्रीम स्टिक बीचों बीच हम लगाएंगे और बाकी हम साइड में लगाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही पेस्ट कर देंगे। अब हम लास्ट स्टिक पे भी ऐसे Fevicol लगाएंगे और उसे पेस्ट कर देंगे। तो चार स्टिक्स हमने साइड में लगाई है और एक स्टिक हमने बीचों बीच लगाई है ताकि वो अच्छे से पेस्ट हो जाए, ताकि सारी bangles अच्छे से पेस्ट हो जाए। अब इसे हम थोड़ी देर सूखने के लिए रख देंगे। अब हम इसे टांगने के लिए एक धागा लेंगे, उसे कट कर लेंगे, जितना भी धागा आपको चाहिए। अपनी थोड़ी अंदाजे से आप लंबाई ले लेंगे धागे की और फिर उस पर Fevicol लगाएंगे। Fevicol लगा के आप उसे ऐसे चिपका देंगे, पेस्ट कर देंगे। अब Fevicol को हम अच्छे से पेस्ट करके उस पर एक कागज़ लगा देंगे। हम्म, थोड़ा सा और Fevicol लेंगे हम और एक और कागज़ हम उस पर पेस्ट कर देंगे ताकि वो अच्छे से चिपक जाए और हिले नहीं। जब हम इसे टांगेंगे तो वो अच्छे से पेस्ट होना चाहिए ताकि वो गिरे नहीं।
बिल्कुल ऐसे ही जैसे दिखाया जा रहा है, बिल्कुल ऐसे हम पेस्ट कर देंगे। अब हम इसे जब ये अच्छे से पेस्ट हो जाएगा तो हम इसे एक भारी चीज़ रखकर इसके ऊपर थोड़ी देर इसे सूखने के लिए रख देंगे। जब ये बिल्कुल ड्राई हो जाएगा, सूख जाएगा, तो हम इसे क्या करेंगे, हम इसे हैंग करेंगे, इसे टांग देंगे और कहीं भी आप इसे स्कूल में, अपनी क्लासरूम में डेकोरेशन के लिए लगा सकते हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि Independence Day आ रहा है, तो ये जो क्राफ्ट आइडिया है ये हमने सोचा और फिर इसे इम्प्लीमेंट किया है बना के। आप ज़रूर बनाइएगा और बनाकर फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको कैसा लगा। आप ऐसे फिर इसे कहीं भी हैंग कर सकते हैं। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। Thank you so much for watching my video. Thank you my NanheYatris. Love you all. Thank you.